आज मटर पर हम बात करेंगे और मटर का जो इम्पैक्ट है वो निश्चित तौर के ऊपर जो देश के अंदर हरी मटर और पीली मटर मौजूद है उसके प्राइजेस के ऊपर तो पड़ेगा ही, साथ ही चने की कीमतों के ऊपर भी हम इसका असर आते हुए देखेंगे और अन्य दालों की कीमतों के ऊपर भी इसका प्रभाव देखेंगे। मटर से जुड़ी हुई इस समय पर दो बड़ी बातें हैं। पहली बड़ी बात यह है कि कनाडा का जो उत्पादन है उसमें तकरीबन तकरीबन 24 फीसद की गिरावट है। ये बाजार के अंदर में सर्वज्ञात है कि 24 फीसद मटर का उत्पादन कनाडा के अंदर में कम हुआ है, जिसमें हरी मटर भी मौजूद है और पीली मटर भी मौजूद है। दूसरी सबसे बड़ी बात, भारत का जो import शुल्क मतलब जीरो कर दिया है मटर के ऊपर और शुल्क फ्री आयात की अनुमति दी है, तो इसका कास्केडिंग इफेक्ट हम बाजार के अंदर देख रहे हैं। अब तीसरा एक और फैक्टर इसमें है। तीसरा फैक्टर यह है कि चाइना के अंदर जो इस समय पर मटर आ रहा है, जो चाइना import कर रहा है, उसमें रशियन जो मटर की पीस की जो इन्वॉल्वमेंट है, जो export है, वो बड़ा है। तीस फीसद रशिया ने वहां पर मार्केट कैप्चर कर ली है और कितने महीने में? केवल मात्र तीन महीने के अंदर। उसका मटर सस्ता है, इस वजह से उसने मार्केट को कैप्चर किया है। तकरीबन 50 से 100 डॉलर प्रति टन का वहां पर फर्क देखने को मिल रहा है। इंडियन डोमेस्टिक मार्केट में भी जो बायर्स हैं वो मटर जो है वो रशिया से लेना चाह रहे हैं, रूस से लेना चाह रहे हैं, क्योंकि उसका जो price है वो नीचे है। हालांकि पहले आयात शुल्क जो था वो 50 फीसद तक लग रहा था, तो यहां पर जो किसान थे, दालों के किसान, पीला मटर उगाने वाले किसान, मटर उगाने वाले किसान, उनको ठीक ठाक दाम मिल रहा था। लेकिन अब आयात शुल्क घट गया है तो इससे दो असर देखने को मिल रहे हैं। एक पहली बाजार के अंदर में जो बात आ रही है वो ये आ रही है कि नाफेड से जिन भी कारोबारियों ने दालें खरीदी, चना खरीदा, वो ऊपर के भाव पर खरीदा और अब अचानक से सरकार ने मटर के आयात शुल्क को शून्य कर दिया, तो इससे जो भारत के अंदर में import होना है चना, उसकी जो वैल्यू आ रही है वो काफी बड़ी है। पांच से लेकर के दस लाख मीट्रिक टन तक जो पीला मटर है उसको import करने की बात कही जा रही है। और तकरीबन जो कनाडा के अंदर इस बार जो production देखने को मिल रहा है वो 26 लाख टन के आसपास देखने को मिल रहा है। हालाँकि ओवरऑल अगर मैं इसमें हरा मटर भी जोड़ दूँ तो 31 लाख मीट्रिक टन के आसपास का production कनाडा में है। रशिया के अंदर में बम्पर क्रॉप है। रशिया इस समय पर बड़ा जबरदस्त मार्केट के अंदर में मटर स्प्रेड कर रहा है, निकाल रहा है। उसको दो बड़े एशियाई बाजार मिले हैं। पहला एशियाई बाजार उसको मिला है चाइना, जहाँ पर उसने 30 प्रतिशत मार्केट ऑलरेडी कैप्चर कर ली है, और दूसरा अब बाजार उसके लिए खुल गया है भारत। हालाँकि कनाडा से भी माल आ रहा है, वो उसका जो भाव है 400 से लेकर के और साढ़े चार सौ डॉलर प्रति टन के आसपास देखने को मिल रहा है, लेकिन रशिया का भाव इससे नीचे है, तकरीबन साढ़े तीन सौ से 380 डॉलर प्रति टन के आसपास हम उसके भाव देख रहे हैं ऑन एन एवरेज अगर हम की मैं बात करता हूं। और इस समय पर अगर देखा जाए तो रशिया और कनाडा के जो पी एक्सपोर्टर्स हैं उनमें भी आपस में ठन गई है, क्योंकि मैक्सिमम जो मार्केट शेयर चाइना के अंदर में कब्जाया है रशिया ने, वो कनाडा का ही कब्जाया है। और हिंदुस्तान के अंदर भी जो आ, आ, मार्केट शेयर कब्जा होगा वो भी कनाडा का ही होगा, क्योंकि पहले कनाडा से माल आ रहा था, अब रशिया की तरफ लोगों ने जाना शुरू किया तो आ, रूस आ, से भी माल जो है उसके सौदे हुए हैं। अब एक और तीसरी बात है, यहां के किसानों का क्या होगा। अब यहां जो लोकल मंडीज हैं उसमें price एकदम से क्रैश कर गई। जो भाव 6000, 7000, 6500 रुपए के आसपास अच्छी मटर के देखने को मिल रहे थे, वो अब फिसल करके 5000, 5500 के आसपास। और जानकारों का तो ये भी कहना है, जो markets के अंदर में हमारी बातचीत हुई उसके मुताबिक तो प्राइसेस के ऊपर में प्रेशर पड़ेगा, price और नीचे जा सकते हैं, कीमतों में और गिरावट मटर के अंदर में देखने को मिल सकती है, और इसका सीधा सीधा असर चने की कीमतों के ऊपर भी दिखाई देगा। चना टूटेगा और चने की कीमतों के अंदर भी हम यहां पर गिरावट आते हुए देखेंगे। हालांकि इंडिया के अंदर भी अगर मैं चने के production की बात करूं उसके ऊपर पे थोड़ा सा एक नेगेटिव इंपैक्ट है, लेकिन चूंकि अभी समय भी पड़ा हुआ है फसल आने में, तो अब ओवरऑल सिनेरियोज को अगर हम देखते हैं तो ओवरऑल सिनेरियोज जो आयात शुल्क हटाना है उसने पल्सेस के ऊपर पे एक दबाव बनाया है ताकि इन्फ्लेशन आने वाले चुनावों के अंदर में कोई अहम मुद्दा ना बने। सरकार इसको लेकर के बड़ी संजीदगी से ले रही है और निश्चित तौर के ऊपर ट्रेडर इसको समझ भी रहे हैं कि ये चुनावी माहौल है और ये 2024 के जो अगले छह महीने हैं इसमें तकरीबन तकरीबन यही एक माहौल स्थिर रहेगा और पल्सेस के अंदर में बहुत ज़्यादा तेजी की उम्मीद अभी फिलहाल नहीं लगानी चाहिए। इसके अतिरिक्त जो हम डाउनफॉल देख रहे हैं, अभी हाल फिलहाल के अंदर में जो डाउनफॉल देखने को मिला और अभी जो डाउनफॉल देख रहे हैं, तकरीबन 200 से 300 रुपए प्रति क्विंटल तो चने में से निकल सकते हैं और 200 से 300 रुपए प्रति क्विंटल हाल फिलहाल के अंदर में हफ्ता दस दिन में ही हो सकता है कि आपके मटर में भी जाते हुए दिखाई दे। इसलिए मटर का ट्रेड, पल्सेस का ट्रेड थोड़ा सा निचले स्तरों के ऊपर किया जाए तो फायदे का सौदा हो सकता है। वहीं किसानों को इसके ऊपर पे चोट है, क्योंकि price अगर नीचे आएंगे तो उनको उनकी फसल का पूरा दाम नहीं मिल पाएगा। तो उसको देखते हुए, स्ट्रेटेजी को देखते हुए किसानों को भी यहाँ पर देखना होगा कि माल को किस तरीके से एग्जिट देनी है।